कौफी विद करन की लेटिस्ट एपिसोट में सैफ अलिखान और शर्मीला ठिक हो रहा है भई इस एपिसोट में एक तमाम बातों का जिकर हो रहा है इस एपिसोट में शो के होस्ट करिन जोहर ने सैफ और शर्मीला के साथ धेर सारी मस्ती और बाते भी की शो में दोनों ही अपनी personal life से जुड़े कई किस से fans को सुनाते दिखाई दिये शो में सैफ और शरमीला टेगोर को काफी ही surprises भी मिले वो थे उनके family members के लिए उनके messages करीना कपूर, सारा अली खान, सोहा अली खान तीनों ने सैफ और शरमीला टेगोर के लिए message बेज़ा था वीडियो में करीना ने सैफ और अपनी सास के बारे में बात की सैफ के बारे में बात करते हुए उन्हें उनकी आँखों में आसुआ गए करीना का अपनी अम्मा के लिए बहुत सारा प्यारा message था उन्होंने बताया कि जब से वे सैफ से मिली थी तब इसे शरमीला टेगोर को अम्मा कहती थी करीना ने कहा कि वो इतनी क्यारिंग और प्यारी है कि मुझे उनके साथ सच में connection फील होता है मुझे लगता है कि वो सबा और सोहा की तरह ही मुझे देखती है उन्होंने हमेशा ही मेरा welcome किया और मुझे कभी भी outside feel नहीं कराया सेफ के बारे में बात करते हुए करीना emotional हो गई उन्होंने कहा कि सेफ मेरे ले क्या माइने रखते हैं सेफ मेरी पूरी दुनिया है वो मेरे universe है मेरी पूरी life मेरे सेफ के इर्दगिर्द गूमती है जब भी मैं उनके बारे में बात करती हूँ तो मेरी आँखों से आसुआ जाते हैं वो मेरी जिन्दगी है करीना से अपने बारे में सुनने के बाद सेफ अली खान चैट शो पर ही हाथ रख लेते हैं और कहीं न कहीं करीना के शब्दों से वो बहुत जादा खुश भी हो जाते हैं करीना का यह वीडियो सोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रहा है फैन्स उस पर डेज सारे कॉमेंट भी कर रहे हैं एक फैन ने लिखा करीना सच में सेफ से बहुत प्यार करती है तो किसी ने लिखा कि वा यह क्या जोड़ी है बता दें कि सेफ अली खान और करीना कपूर ने साल 2012 में शादी कर ली थी उनके दो बेटे तैमूर और जै हैं करीना अकसर अपनी हैपी फैमिली की फोटोस सोचल मीडिया पर सांजा करती भी दिखाई देती है फिलाल आज की इस रिपोर्ट में बस अतना है